दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहले खबर, मुजफ्फरपुर, दरभंगा व नालंदा में बनेगा मेगा स्किल सेंटर, जाने किन युवाओं को मिलेगा विशेष फायदा। जी हां, मुजफ्फरपुर सहित दरभंगा व नालंदा जिले में पायलट प्रोजेक्ट के तहत मेगा स्किल सेंटर खोला जाएगा। इन केंद्रों पर वर्तमान जरूरत के हिसाब से युवाओं को स्किल किया जाएगा। जिन बच्चों का एडमिशन आईटीआई या पॉलिटेक्निक में नहीं होगा वे स्किल सेंटर में दाखिला ले सकेंगे। इसके लिए तीनों जिलों में जमीन की तलाश की जा रही है। इसकी घोषणा श्रम संसाधन मंत्री जीवेश मिश्रा ने की है। मंत्री ने कहा कि सरकार युवाओं को रोजगार परक शिक्षा देने के लिए कटिबद्ध है। इसके तहत ही आईटीआई व पॉलिटेक्निक के साथ नई इंजीनियरिंग कॉलेज भी खुले हैं। साथ ही पुराने संस्थानों को अपग्रेड भी किया जा रहा है। राज्य के साठ आईटीआई को एक्सलेशन सेंटर बना रहे हैं। टाटा टेक्सिन के साथ करार हो चुका है। अगली बड़ी खबर, बिहार में अब मुखिया व गांव वालों संग अधिकारी करेंगे रात में तटबंधों की निगरानी, सभी जिला को निर्देश जारी। जी हां, राज्य भर में मानसून सक्रिय है और उत्तर बिहार में बाढ़ का पानी कई जगहों पर अब घुस गया है। इस कारण से आपदा प्रबंधन विभाग ने सभी जिलों में तैनात अधिकारियों को निर्देश दे दिया है कि मुखिया व गांव के लोगों के माध्यम से रात भर तटबंधों की निगरानी करें। साथ ही हर दिन की रिपोर्ट ऑनलाइन अपलोड करें ताकि अचानक से बाढ़ का पानी किसी गांव में नहीं घुस पाए। साथ ही निगरानी के दौरान जिला प्रशासन के अलावा अन्य विभाग के अधिकारी जिन्हें बाढ़ को देखते हुए जिलों में तैनात किया गया है, उनके व्हाट्सएप ग्रुप पर पल पल की जानकारी मिल सके। अगली बड़ी खबर, उत्तर बिहार में बाढ़ की स्थिति गंभीर, नए इलाकों में फैला पानी, नरकटियागंज रेलखंड पर ट्रेनों का परिचालन बंद। जी हां, बारिश और नेपाल से आने वाली नदियों में उफान से उत्तर बिहार में बाढ़ की स्थिति गंभीर होती जा रही है। पश्चिम और पूर्वी चंपारण के साथ साथ शिवहर और सीतामढ़ी में कई ग्रामीण सड़कों पर आवागमन ठप है। सिकरहना की बाढ़ के कारण मुजफ्फरपुर नरकटियागंज रेलखंड पर रविवार दोपहर से ट्रेनों का परिचालन बाधित हो गया है। सुगौली जंक्शन पर रेलवे ट्रैक पर भी बाढ़ का पानी चढ़ गया है। पूर्वी चंपारण के 10 प्रखंड की एक लाख से अधिक की आबादी बाढ़ से परेशान है। सुगौली प्रखंड व अंचल कार्यालय थाना से लेकर शहर के कई मोहल्लों में सिकरहना का पानी प्रवेश कर जाने से लोगों में त्राहिमाम की स्थिति है। शिवहर में बागमती पर बने सुरक्षा बांध के टूटने से पानी 10 से अधिक गांवों में तबाही मचा रही है। शिवहर शहर के निचले क्षेत्रों में भी बाढ़ का पानी प्रवेश कर गया है। सीतामढ़ी में बागमती के बाद अब मनुष्यमरा और लखनदेई जैसी छोटी नदियों भी तबाही मचाने लगी है। सीतामढ़ी, सुरदंड, परिहार, भिसवा पथ में डायवर्जन टूटने से आवागमन ठप है। मधुबनी में कमला बलान के जलस्तर में लगातार वृद्धि होने से झंझारपुर सहित कई इलाकों पर बाढ़ का खतरा बढ़ गया है। इधर दरभंगा जिले के सभी नदियों के जलस्तर में वृद्धि क्रमशः जारी है।
बड़ी खबर, बिहार के इन जिलों में अगले दो दिन होगी भारी बारिश, येलो अलर्ट जारी। जी हां, बिहार में मानसून की स्थिति सामान्य बनी हुई है। अगले दो दिन को उत्तर बिहार के कई हिस्सों में बारिश होगी। कुछ जगहों पर भारी बारिश हो सकती है। दक्षिण पूर्वी भाग में भी ऐसी स्थिति रहेगी। इसके अलावा दक्षिण मध्य एवं दक्षिण पश्चिम बिहार में मेघ गर्जन के साथ हल्की वर्षा होगी। आकाशीय बिजली गिरने की आशंका है। मौसम विभाग ने इसको लेकर अलर्ट भी जारी किया है। मौसम विज्ञान केंद्र से मिली जानकारी के अनुसार दक्षिणी पूर्व बिहार के जिला सुपौल, अररिया, किशनगंज, सहरसा, पूर्णिया में भी कई जगहों पर बारिश होगी। एक दो स्थानों पर भारी बारिश के हालात बन सकते हैं। दक्षिण मध्य के पटना, बेगूसराय, नवादा, नालंदा, शेखपुरा, गया एवं दक्षिणी पश्चिम बिहार के जिलों बक्सर, भोजपुर, भभुआ, रोहतास, जहानाबाद, औरंगाबाद में मेघ गर्जन के साथ हल्की वर्षा होगी। आकाशीय बिजली गिरने की भी आशंका है। बड़ी खबर, साइलेंसर बदलकर तेज आवाज में गाड़ी चलाने वाले हो जाए सावधान, पुलिस करेगी सख्त कार्रवाई। जी हां, बिहार में अब साइलेंसर बदलकर गाड़ी चलाने वालों की खैर नहीं। परिवहन विभाग की ओर से सड़कों पर तेज आवाज वाले साइलेंसर के साथ बाइक चलाने वालों के खिलाफ राज्यव्यापी अभियान चलाया गया। मूल साइलेंसर को बदलकर गाड़ी चलाने वाले पर भी जुर्माना किया गया और ऑन स्पॉट कुछ के साइलेंसर भी बदले गए, कुछ वाहन जब्त भी किए गए। परिवहन सचिव संजय कुमार अग्रवाल ने कहा कि कई लोग वाहनों में मॉडिफाइड साइलेंसर लगवाते हैं। देखा गया है कि कई बाइकर्स अपने बाइकों में तरह तरह के मॉडिफिकेशन करवा लेते हैं, जिनसे लोगों को असुविधा होती है। ऐसे वाहनों से न सिर्फ ध्वनि प्रदूषण फैलता है, बल्कि साइलेंसर की तेज आवाज़ से लोग चिड़चिड़ापन और असहज महसूस करते हैं। तेज आवाज़ करने वाले मॉडिफाइड साइलेंसर लगाने वालों के खिलाफ सख्ती बरती जाएगी। ऐसा करने वालों के खिलाफ जुर्माना लगाया जाएगा एवं संबंधित कंपनी को भी नोटिस जारी किया जाएगा। बड़ी खबर, मुजफ्फरपुर में अब चार दिन ही कोरोना वैक्सीनेशन। सिविल सर्जन ने कहा टीका लेने वाले घट रहे हैं, इसीलिए यह फैसला। रविवार को बंद, बुध शुक्र को अन्य वैक्सीनेशन होगा। जी हां, अब मुजफ्फरपुर जिले में सिर्फ चार दिन ही कोरोना टीकाकरण किया जाएगा। इसके अलावा दो दिन नियमित टीकाकरण और एक दिन अवकाश रहेगा। इसके संबंध में कार्यपालक निदेशक ने सिविल सर्जन व जिला प्रशिक्षण अधिकारी को निर्देश जारी किया है। सप्ताह में चार दिन टीकाकरण कराने को कहा गया है। अब तक सातों दिन टीकाकरण किया जा रहा था, लेकिन टीका लेने वालों की संख्या में कमी को देखते हुए उक्त निर्देश जारी किया गया है। सिविल सर्जन विनय कुमार ने बताया कि सोमवार, मंगलवार, गुरुवार और शनिवार का दिन कोरोना टीकाकरण के लिए निर्धारित किया गया है, जबकि बुधवार व शुक्रवार को नियमित टीकाकरण किया जाएगा। उन्होंने कहा कि छुट्टी या अन्य कारणों से टीकाकरण कार्य बाधित हो रहा है, आने वाले दिनों में पूरा किया जाएगा।
बड़ी खबर, मुजफ्फरपुर में बाढ़ का कहर, तीन प्रखंडों के 40 गांवों में घुसा पानी। जी हां, मुजफ्फरपुर जिले के कटरा, औराई व गायघाट प्रखंड में बाढ़ विकराल रूप धारण करने लगी है। बागमती व लखनदेई का पानी तेजी से नए गांवों को अपने चपेट में ले रहा है। बागमती पानी तीनों प्रखंड के करीब 40 गांवों में प्रवेश कर गया है। कटरा व औराई के बाढ़ प्रभावित गांवों के 1000 घरों में बाढ़ का पानी घुस गया है। सड़कों पर पानी चढ़ने से आवागमन ठप हो गया है। कटरा में बागमती के जलस्तर में बढ़ोतरी होने से बाढ़ प्रभावित इलाकों की स्थिति बद से बदतर होती जा रही है। मिली जानकारी के मुताबिक बाढ़ का पानी धनौर, कटरा, माधोपुर, बकुची, भवानीपुर, खंगोरा समेत करीब एक दर्जन नए गांव में घुस गया है, जिससे कई लोग बेघर हो गए हैं। सड़कों पर पानी चढ़ने से आवागमन भी ठप हो गया है। बड़ी खबर, बिहार के सात जिलों में एक भी नए मरीज नहीं, लेकिन पटना के इन इलाकों में हर दिन मिल रहे हैं नए संक्रमित। बिहार में कोरोना की दूसरी लहर लगभग थम चुकी है। नए मरीजों के मिलने का सिलसिला भी कम हो गया है। राहत की बात यह है कि बिहार के सात जिलों में कोरोना के नए केस नहीं मिले हैं। बिहार के सीतामढ़ी, शिवहर, पश्चिमी चंपारण, शेखपुरा, लखीसराय, जहानाबाद और जमुई जैसे जिलों में कोई भी नया केस सामने नहीं आया है, जबकि उनतीस जिले ऐसे हैं जहां 10 से कम नए मरीज मिले हैं। इसके बावजूद पटना में एक बार फिर सबसे ज़्यादा 22 नए मरीजों की पहचान हुई है। एक दिन पहले पटना में 40 नए मरीज मिले थे। राजधानी पटना के कई इलाके ऐसे हैं जहां लगातार कोरोना मरीज सामने आ रहे हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि कंकड़बाग, फुलवार शरीफ और दानापुर जैसे इलाकों में कोरोना के केस सामने आ रहे हैं। अगली बड़ी खबर, मोतिहारी में युवाओं ने शत प्रतिशत वैक्सीन लेकर बनाया रिकॉर्ड। स्वास्थ्य मंत्री ने कहा, छह करोड़ को टीका दिए जाने के लक्ष्य पर तेजी से काम कर रहा है विभाग। जी हां, स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने कहा कि राज्य में संक्रमण दर जहां लगातार कम होती जा रही है, वहीं टीकाकरण भी तेजी आई है। दूसरी ओर मोतिहारी विधानसभा क्षेत्र अंतर्गत पिपरा कोठी प्रखंड और रक्सौल विधानसभा क्षेत्र के अंतर्गत रक्सौल नगर परिषद में 18 प्लस वाले लोगों ने शत प्रतिशत टीके लगवाकर राज्य के लोगों को वैक्सीनेशन के लिए न सिर्फ प्रेरित किया है, बल्कि वैक्सीनेशन महाअभियान की गति देने का काम किया है। आपको बता दें कि रक्सौल राज्य का पहला नगर परिषद है जहां 18 प्लस के लोगों का शत प्रतिशत टीकाकरण हुआ है। इसके एक सप्ताह पूर्व भी मोतिहारी जिले के ही बनकटवा प्रखंड में 18 प्लस के लाभार्थियों ने शत प्रतिशत टीके लगवाए थे। बड़ी खबर, अनलॉक फोर में शिक्षण संस्थान खोलने की मिल सकती है छूट, शादी समारोह में भी रियायत की उम्मीद। जी हाँ, अनलॉक फोर में बिहार में उच्च शिक्षण संस्थानों को खोलने की छूट मिल सकती है। सात जुलाई से अनलॉक फोर लागू होगा। शुरुआत में विश्वविद्यालय, कॉलेज और शोध संस्थानों को खोलने की अनुमति दिए जाने की उम्मीद है। अनलॉक फोर को लेकर शनिवार को सभी जिलाधिकारियों से मुख्य सचिव त्रिपुरारी शरण ने फीडबैक भी लिया है। अनलॉक फोर में क्या किया जाना चाहिए, अभी संक्रमण की क्या स्थिति है, इन बिंदुओं पर चर्चा हुई। जानकारी के मुताबिक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से हुई इस बैठक में अधिकांश की यह राय थी कि पूरी तरह से अनलॉक किए जाने से कोरोना संक्रमण बढ़ने का अभी भी खतरा है, इसीलिए अनलॉक थ्री में लागू प्रतिबंधों में थोड़ी और सहूलियत के साथ अनलॉक फोर लागू किया जाना चाहिए। साथ इसमें कहा गया कि दुकानों को खोलने के मामले में भी और रियायतें दी जा सकती है। सभी तरह की दुकानों को सात दिन खोलने के साथ साथ इसे खुला रखने के समय में बढ़ोतरी करने पर भी विचार चल रहा है। इसके अलावा शादी समारोह में अभी पच्चीस लोगों तक की उपस्थिति की अनुमति है। साथ ही डीजे और बारात जुलूस पर भी पूरी तरह रोक है। अनलॉक फोर में शादी समारोह में रियायतें मिलने की उम्मीद है। बिहार में पंचायत चुनाव के लिए अगले हफ्ते जिलों से टीम दूसरे राज्यों से ईवीएम लाने जाएगी। जी हां, बिहार में पंचायत चुनाव कराए जाने को लेकर ईवीएम लाने के लिए अगले सप्ताह जिलों से टीम दूसरे राज्यों में जाएगी। राज्य निर्वाचन आयोग ने सभी जिलों को निर्धारित राज्यों से आवंटित किए गए ईवीएम को 15 जुलाई तक लाने का निर्देश दिया है। बड़ी खबर, चिराग की आशीर्वाद यात्रा की तैयारी पूरी, रामविलास पासवान की जयंती पर होगा शक्ति प्रदर्शन। जी हां, लोक जनशक्ति पार्टी के अध्यक्ष चिराग पासवान की आशीर्वाद यात्रा को लेकर तैयारियां पूरी कर ली गई है। एलजेपी के प्रदेश अध्यक्ष राजू तिवारी ने कल चिराग की आशीर्वाद यात्रा को लेकर तैयारियों के बारे में पूरी जानकारी मीडिया से साझा की है। चिराग पासवान अपने पिता और एलजेपी के संस्थापक स्वर्गीय रामविलास पासवान की जयंती के मौके पर पाँच जुलाई यानी आज आशीर्वाद यात्रा शुरू करने वाले हैं। चिराग की यात्रा रामविलास पासवान की कर्मभूमि हाजीपुर से शुरू होगी। दूसरी तरफ पारस गुट भी पाँच जुलाई को पूर्व केंद्रीय मंत्री स्वर्गीय रामविलास पासवान की जयंती पटना में मना रहा है। जगह जगह पर पोस्टर बैनर लगाए गए हैं। अगली बड़ी खबर, पटना में अब बेली रोड पर सीएनजी व इलेक्ट्रिक बसें ही चलेगी। जी हां, राजधानी को प्रदूषण मुक्त बनाने की दिशा में पहल शुरू हो गई है। इसकी शुरुआत सार्वजनिक वाहनों से निकलने वाले जहरीली हवाओं को बंद करके की जा रही है। बिहार राज्य परिवहन निगम जल्द ही बेली रोड पर अब सिर्फ सीएनजी और इलेक्ट्रिक बसें ही चलाएगा। गांधी मैदान से राजा बाजार, सगुना मोड़, दानापुर और बिहाटा तक सीएनजी और इलेक्ट्रिक बसें ही चलेगी। साथ ही इस रूट पर चलने वाले सारे डीजल की बसों को सीएनजी में कन्वर्ट कर दिया जाएगा। आपको बता दें कि इस महीने के आखिरी तक सभी बसें चलनी शुरू हो जाएगी। फिलहाल 50 बसों का परिचालन बेली रोड पर चल रहा है। बड़ी खबर, आज से बिहार में सात जोड़े स्पेशल ट्रेनें चलाई जाएगी। जी हां, यात्रियों की बढ़ती संख्या और कोरोना के घटते मामले को देखते हुए पूर्व मध्य रेल के अलग अलग स्टेशनों से सात जोड़ी स्पेशल ट्रेनों का परिचालन होगा। इनमें से तीन गरीब रथ स्पेशल ट्रेन शामिल है। गरीब रथ ट्रेनों का परिचालन गया आनंद विहार टर्मिनल, सहरसा अमृतसर और मुजफ्फरपुर आनंद विहार स्टेशनों के बीच होगा। इसके अलावा Barauni Jammu Tawi Maurya Dhwaj express, Barauni Ambala cantt Harihar express, Anand Vihar terminal express और जोगबनी आनंद विहार टर्मिनल एक्सप्रेस ट्रेनों का परिचालन पाँच जुलाई यानी आज से शुरू होगा।
बड़ी खबर, राज्य में अब चिकन और मटन के शौकीनों को ढीली करनी पड़ेगी जेब, जाने किस पर कितने बड़े रुपये। जी हाँ, चिकन और मटन खाने के शौकीनों के लिए बुरी खबर है। बिहार में चिकन और मटन अब पहले से ज़्यादा रुपये चुकाने होंगे। आषाढ़ माह में चिकन व मटन खाना महंगा हो गया है। सावन नज़दीक आते ही चिकन की कीमत में तीस रुपये प्रति किलो वृद्धि हो गई है। मटन सात सौ रुपये प्रति किलो और अंडा एक सौ सत्तर रुपये प्रति कैरेट बिक रहा है। इस कारण लोगों को नॉनवेज खाने में पॉकेट ढीली करनी पड़ रही है। इसके बावजूद नॉनवेज दुकानों पर काफ़ी भीड़ है। आज के लिए आपका सवाल बताइए कि अनलॉक फोर में किसमें छूट मिलनी चाहिए, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।